मोटरला ने इंडिया में अपने मोटो जी एट प्लस को जो वो लॉंच कर दिया है हाववर ब्राजिल में तो इनका भी ग्लोबल इवेंट चली रहा था लेगिन साथ में मोटो जी एट प्लस इंडिया में भी आ चुका है और ये आपको सिर्फ एक वेरेंट में मिलेगा 4GB RAM, 64GB Storage, दो कलर से Cosmic Blue और Crystal Pink जो मेरे पास आए वो Cosmic Blue है और इसकी जो प्राइस है दोस्तों वो 12-15 के बीच में होगी मुझे पता नहीं क्या होगी लेकिन लगता है 12-999 शायद वो लोग रख सकते है कुछ इसी तरह की काया और Flipkart पर ये अवेलेबल हो जाएगा मैं आपको description में link देता हूँ आप वहाँ पर जाके इसको purchase का सकते है ये वीडियो आप देखते रही है लेकिन उससे पहले आज की जो टेक्नोस वो थोड़ी सी लेट आएगी 9.10 बची के बादी आगी तो टेक्नोस का इंतिजार करना लेकिन ये वीडियो भी देखना और आपकी क्या राई है वो भी आप मुझे कमेंट करके बता देना ये वीडियो देखते रही है इस वीडियो में आप लोग को आप से में बताना शुरू कर रहा हूँ आप देखेंगे हैट के लिए आपको 0.409 है और बॉड़ी के लिए 1.370 है तो बॉड़ी के लिए काफी ज्यादा है जो नहीं होनी चाहिए और हैट के लिए थोड़ी बहुत आपको दे रहेता हूँ तो यहाँ पर दोस्तो आप लेको 6.3 इंच की Full HD Plus की IPS डिस्पे मिलती है और सामने देखेंगे दोस्तो आपको U-Shape Notch भी जो दिखाई दे रहा है और ये 19.9 के aspect ratio के साथ में आपको मिलती है जहाँ पर दोस्तो जो screen to body ratio है वो भी आपको कमाल का मिलता है आप देखेंगे bezels आपको इस बार थोड़े कम मिलते है अगर आप उसको पुराने कोई भी Motorola की phone से compare करेंगे तो इस बार उन्होंने bezels आपको काफी अच्छी दिए कम दिए और साथ में Motorola इसको बोलता है Max Vision Display हमेशी की तरह जो डिस्पेल की quality है दोस्तो जो color से वो आपको इहाँ पर काफी बड़ी है जो वो देखने को मिलते है और सके लावा दोस्तो आपको इहाँ पर Qualcomm Snapdragon 665 वाला जो वो processor मिलता है आप इस processor के बारे में हम काफी कुछ जानते है 2 Gigaards के उपर है 11 Nm पर है Adreno 610 वाला आपको GP मिलता है काफी decent processor है दोस्तो और थोड़े बहुत high-end games भी आप इसमें खेल सकते हैं तो उस मामने में आपको यहाँ पर कोई problem नहीं होगी यहाँ पर camera के बात करें तो पीछे दोस्तो आपको triple camera setup मिलता है जहाँ पर चुक primary यहो 48MP का है Samsung वाला sensor है F2.0 का aperture है आप 4K video shoot कर सकते हैं साथ में आपको night vision वगरा भी मिलता है और यह जो camera दोस्तो यह quad pixel technology के साथ में आता है इसका मतलब low light में आपको वैसे काफी बढ़िया picture मिलेगी और वैसे दोस्तो यह कमाल की जीस और भी यह है और साथ में 60MP का आपको action camera मिलता है यह 117 degree field of view के साथ में मिलता है इसके फाइद है दोस्तों कि आप phone को जो वर्टिकल ही रख सकते है और यह आपको landscape में video shoot करके देगा और आपको stabilization भी यहाँ पर देखते हो मिलती है तो camera दोस्तों काफी promising है मैं आपको आने वाले वीडियो में उसकी सारे samples दिखा दूँगा आपको 25MP की यहाँ पर जो वो selfie मिलती है F2.0 का aperture है यहाँ पर भी आपको portrait beauty बगरा मिलता है लेकिन यहाँ पर भी आपको quad pixel technology मिलती है यह बहुत impressive चीज है इसमें भी इसका मतभी है कि night में आपको काफी बड़ी है selfie जो वो देखने को मिलेगी उसकी अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको 4000 image की जो वो battery मिलती है तो जो काफी decent है लेकिन साथ में उन्हें ने 15 watt का turbo charger भी बॉक्स में दिया है यह cosmic blue जो कुझस तरगे का लगता है obviously पीछे दोस्तों आपको यह polycarbonate back मिलता है हलका सा आप देखेंगा आपको यहाँ पर gradient finishing उन्हों जो वो provide का है जो कुझस तरगे का है तो काफी सही है दोस्तों curved edges भी है जो grip आपको यहाँ पर वैसे काफी बढ़िया मिलता है तो यहाँ पर सबसे फिरे दोस्तों आपको मिलता है कुछ documentation SIM ejector pin उसके लावर यहाँ पर आपको type C port मिलता है तो obviously type C cable भी उन्होंने जो प्रोवाइट किया है और यहाँ पर आपको जो turbo charger जिसके बार में बोर रहा था वो यह बाला है मैं आपको निकाल गिरी का रहता हूँ तो यह दोस्तो 15W का आपको turbo charger भी दिया है तो इससे आप अपने phone को fast charge कर सकते हैं तो यही है दोस्तों सारे box content फटावर से हमारे phone की तरफ यहाँ पर दूस्तों हमारे phone की तरफ और physical look की बात करूँ तो नीचे देखिएंगे आपको mic hole आपको speaker outwind और साथ में आपको type C port मिलता है लेगिन यह पहला speaker है इसका मतलब इस phone में आपको dual speaker मिलते है stereo sound का effect Dolby के support के साथ में मिलता है अच्छी बात है तो एक speaker यहाँ पर है texture उन्होंने add किया है मतलब थोड़ा सा हाथ लगाती थोड़ा सा feel होता है और उपर की तरफ दोस्तों यहाँ पर आपको 3.5M jack और secondary आपको mic hole मिलता है तो यहाँ पर दोस्तों हमने phone को boot कर दिया आपको कुछ इस तरह की का मिलता है जैसे कि मैंने कहा था bezels इस बार उन्होंने काफी अच्छे से manage किया है लेकिन एक चीज़ यहाँ पर अगर आप देखते हैं दोस्तों तो यह हमेशे की तरह Motorola आपको stock Android provide करता है आप देख सकते हैं बहुत ही जबर्दस आपको यहाँ पर user interface मिलता है settings में जाते हैं दोस्तों देखते हैं कि कौन सा आपको Android version मिलता है तो हम जाते है system में हम जाते है about के अंदर और obviously आपको यहाँ पर Motorola की notification बस दे रहते हैं और आप देखिएंगे आपको Android 9 Pie इसमें out of the box मिलता है और बहुत ही जल्दी obviously आपको Android 10 बीस में मिलेगा digital well-being है, dark mode है और यह बहुत features आपको यहाँ पर मिल जाते हैं और उसके अलावाद दोस्तों fingerprint scanner face unlock दोनों मिलता है तो fingerprint scanner पीछी की तरफ यहाँ पर Motorola की branding में मैं आपको tap करके बताता हूँ आप देखेंगे, open होगा फिरस एक बाद दिखा देता हूँ हम touch करते है और open जाता है तो इतना भी जादा blazing fast नहीं है लेकिन आपको अच्छा कासा fast मिलता है और face unlock की बात करें तो यह देखेंगे, हमने देखा और open करते है तो face unlock आपको अच्छा मिल जाता है fingerprint scanner है तो इसका भी आप यहाँ पर फाइदा उटा सकते है वैसे दोस्तों यहाँ पर आपको wide one L1 मिल जाता है तो obviously Motorola अपने हर phone में provide करता है तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है उसके लावा साथ में आपको camera to API यानि की google camera वगरा भी अगर आपको future में install करना है तो वो भी आप यहाँ पर इस phone में कर सकते है वैसे दोस्तों यह water repellent है इसका मतलब पानी के अगर चीटे वगरा उटते है तो उसको भी कुछ हद तक यहाँ पर पर prevent करेगा तो यह भी आपको काफी बड़ी है चीज़ देखने को मिलती है वैसे उसके लावा दोस्तों motorlock आपको खुद का dedicated app भी मिलता है और आप देखेंगे यह always on display जिसा feature भी आपको यहाँ पर उन्हें पर provide का है तो अगर आपको कोई notification आता है तो इस तरही की से screen जो लाइट होती है और उसके अलावा भी motorlock के उस app में अगर आप जाते है तो बहुत सारे features मिलते है काफी cool और handy है तो उसका भी आप यहाँ पर फाइदा उठा सकते है यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे इसमें आपको FM radio भी मिलता है तो हाँ आपका यह काम यहाँ पर बन गया है तो FM radio भी आपको यहाँ पर एक app inbuilt उन्हें ने जो वो provide किया है तो हाँ कुछ इस तरगी की चीज़े आपको यहाँ पर देखने को मिलती है आप यहाँ पर दोस्तों बात करते है यहाँ पर दोस्तों बात करते है कैमरे की इंटरफेस की जो आप देख सकते है वैसे कैमरे इसका main highlighting feature है बहुत सारे कमाल के features मिलते है जो special feature जो मुझे पसरा है वो action cam है जो vertically आपको landscape पर video shoot करने देता है और जो stabilization निकल कराती है वो बहुत ही कमाल की निकल कराती है और एक अच्छा feature उने प्रोवाइट के है अगर मैं यहाँ पर tap करता हूँ तो आप देखेंगे बहुत सारे features आपको मिलते है night vision है, cinematography है, portrait shot आप ले सकते है slow motion, time lapse वगरा की features आपको मिलते है और भी बहुत सारे चीज़ आपको मिलते है screen पे दोस्तों मैं आपको यहाँ पर कुछ sample दिखार आप देख सकते है actually मैं बहुत ही कमाल के pictures यहाँ पर निकल कर आयते है आप देख सकते है, detailing कमाल की है आपको edge detection भी बढ़िया मिलता है quality जो वो दोस्तों बहुती बढ़िया है दिन में काफी कमाल की pictures आपको जो निकाल कर देता है और साथ में दोस्तों night में भी काफी बढ़िया है obviously quad pixel technology है night में भी आपको काफी bright और काफी sharp picture जो निकाल कर दिता है तो यहाँ पर दोस्तो camera इसका rear है वो काफी impressive है मैं detail camera review करनी की सोच रहा हूँ तो आप वो चाहे तो मुझे comment करके बता सकते है वैसे दोस्तो selfie की बात करें तो selfie भी काफी बढ़िया है 25 megapixel है तो यह आपको निराश नहीं करेगा detail अच्छा है portrait shot भी देखिंगे काफी कमाल के निकल कर रहा है तो उस मामले में कोई problem नहीं है तो camera दोस्तो इसका काफी बढ़िया है camera की मामले में आपको यह बिलकुल भी निराश नहीं करेगा final दोस्तो अगर मैं अपने conclusion की बात करता हूँ यह जो phone है मुझे वैसे काफी decent लगा है मतलब अच्छा phone है बुरा नहीं है और आपको यहाँ डिस्क में बढ़िया मिलती है camera इसका main part है camera मुझे personally बहुत अच्छा लेगा rear हो या selfie हो आपको 4000